हेलो फ्रेंड्स, आपका अपने इस चैनल dp classes में स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग अभी 11th class की सीरीज को कंटिन्यू कर रहे हैं और उसके अंदर हम लोगों ने relation and functions को स्टार्ट किया। relation functions की सीरीज हमारी चल रही है। फिर relations को हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया, ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी कर लिए, इसका बेसिक पार्ट सारा हो गया। पुराने वीडियोस देखेंगे प्लेलिस्ट में जाके relation functions की सेकंड चैप्टर की, तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ओके, आज हम बात करेंगे functions की। functions क्या होता है, ठीक है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, बिल्कुल डिटेल्ड स्टडी। पहले फंक्शन के बारे में टोटल कंप्लीट, मतलब इसका कंप्लीट एनालिसिस पोस्टमार्टम इसका करने वाले हैं। बट एक चीज मैं आपको यही कहूंगा फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम अपने इस चैनल पे आए ना तो पहले सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कीजिए, then उसके बाद आगे कंटिन्यू कीजिए। ओके फ्रेंड्स, ठीक है, चलो स्टार्ट करें नाउ। फ्रेंड्स ये रहा डेफिनेशन। NCERT का डेफिनेशन क्या बोलता है, अ रिलेशन एफ, एक रिलेशन एफ है, a relation F from a set A to a set B, ठीक है, और रिलेशन किसमें, set A to set B के अंदर है। Okay, is said to be a function, वो फंक्शन कहलाएगा कब, इफ, यदि if every element, every element मतलब ऑफ ए, सेट ए के सारे element, every element of set A has one and only one image in set B, has one and only one image in set B, set B में केवल और केवल एक इमेज होनी चाहिए। ओके, ये NCERT का डेफिनेशन कर रहा है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग है कि भाई ए से बी में एसोसिएट होना चाहिए, ए से बी में उसका रिलेशन होना चाहिए, एक फंक्शन ऐसा है, और ए के सारे एलिमेंट्स का रिलेशन बी के किसी ना किसी एक एलिमेंट से होना चाहिए। अब भाई ये आर डी शर्मा क्या बोलती है, स्टैंडर्ड राइटर, ठीक है, जो रेफरेंस बुक से मैंने लिया है, let A and B be two non empty set. क्या होना चाहिए, non empty set. Non empty set मतलब उसमें कुछ ना कुछ वैल्यूज होनी चाहिए, कुछ ना कुछ मेंबर्स होने चाहिए, खाली नहीं होना चाहिए। Then a function f, then a function f from a set A to a set B is a rule. Set A से सेट बी में एक रूल होगा या फिर एक मेथड होगा या फिर एक करस्पॉन्डेंस होगा, इन सबका मतलब एक ही चीज है। Which associate, जो कि एसोसिएट करेगा, which associates elements, जो कि एलिमेंट्स के साथ एसोसिएट करेगा किसके, ऑफ सेट बी। मतलब ए के एलिमेंट्स फ्रॉम ए सेट, क्या बोला है, नॉन एम्प्टी सेट होना चाहिए। Then a function F, एक फंक्शन एफ होगा from set A to set B is एक रूल होगा, एक मेथड होगा, या फिर एक मेथड होगा या फिर एक करस्पॉन्डेंस होगा जो कि एसोसिएट करेगा एलिमेंट सेट बी के एलिमेंट्स के साथ। सच that, क्या कंडीशन होनी चाहिए, सुनिएगा, all elements of set A are associated to elements of set B. Set A के सारे एलिमेंट्स एसोसिएट होने चाहिए सेट बी से, फर्स्ट कंडीशन ये होना चाहिए। सेकंड कंडीशन ये बोला है एन एन मतलब प्रत्येक, N elements of set A is associated to set to a unique elements in set B. भाई सेट ए के सारे एलिमेंट्स मतलब प्रत्येक element, each and every elements का यूनिक एसोसिएशन होना चाहिए, यूनिक मैपिंग होना चाहिए सेट बी में। भाई एक चीज और ध्यान रखिएगा, एसोसिएशन के बजाय आप मैप वर्ड यूज कर सकते हो या फिर मैपिंग वर्ड यूज कर सकते हो। मैपिंग, यूनिक मैपिंग होनी चाहिए, ठीक है। ये सब फंक्शन के सिनोनिम्स हैं, हैं जी, ठीक है। अब मैं इसका प्रैक्टिकल एग्जांपल लेता हूं, ध्यान से समझिएगा। अभी इस लॉकडाउन पीरियड में आपने एक चीज देखा होगा, लॉकडाउन में आपने एक बात देखी होगी क्या, कि रामायण और महाभारत सबने देखी है भैया जी, ठीक है, देखिए। चलिए तो एक इसी के कंपेयर करता हूं। लेट सेट ए, सेट ए है, एक सेट बी है। सेट ए में सारे मेल कैंडिडेट्स हैं, क्या है, male candidates of Ramayan, sorry Mahabharat, और सेट बी में फीमेल कैंडिडेट्स हैं, ठीक है। इसमें मैं फिक्स कैरेक्टर बात करूं पांचों पांडवों के, पांचों पांडवों में सबसे पहले युधिष्ठिर, फिर आते हैं भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव, जिनका फर्स्ट लेटर लिया। इन सब की एक ही पत्नी है अभी इस समय, ध्यान रखिएगा, एक ही पत्नी। भाई और भी पत्नियां थी, जैसे कि भीम की दो पत्नियां थी और अर्जुन की दो थी, लेकिन फिलहाल मैं मान रहा हूं एक ही पत्नी है इस समय। कौन है? आ, इनकी एक ही पत्नी जिसका नाम है द्रौपदी, द्रौपदी, डी फॉर द्रौपदी, ठीक है ना। अब इनका एसोसिएशन हो रहा है। युधिष्ठिर की कितनी पत्नी हुई? एक। भीम की कितनी हुई? एक। अर्जुन की कितनी हुई? एक। नकुल की सेम एक, और इसी तरह सहदेव की भी कितनी है? एक ही पत्नी है। तो भैया आपको बोला गया एक फंक्शन क्या होता है, ए से बी में एसोसिएशन होगा। फंक्शन को लिखने का तरीका है, F is a function which is associated to A to B. A से बी में मैपिंग है इसकी, किसमें? सेट ए से बी में क्या है, मैपिंग है या एसोसिएशन है, ठीक है नहीं, ओके। एक रूल है, एसोसिएशन है, और उसमें क्या बोला भाई, ए के एलिमेंट्स कोई खाली नहीं जाने चाहिए, ए के सारे एलिमेंट्स एसोसिएट होने चाहिए बी के elements, all elements, all elements of set A associated to set B, ठीक है भैया, पहला पॉइंट ये हो गया। फिर बोला है ए के ईच एंड एवरी एलिमेंट का बी में इमेज जो होगी, इमेज, अपनी एनसीईआरटी ने क्या बोला है, इमेज, इमेज या एसोसिएशन क्या होना चाहिए, यूनिक एसोसिएशन होना चाहिए। यूनिक एसोसिएट होगा मतलब मैपिंग जो होगी यूनिक होगी। यूनिक का मतलब only one, only one एलिमेंट्स के साथ में वन इमेज होनी चाहिए, ओनली वन इमेज होनी चाहिए। तो ठीक है भैया, चेक कर लीजिए, युधिष्ठिर की एक ही पत्नी है, भीम की भी एक ही पत्नी है बी में, अर्जुन की भी एक ही है, नकुल की भी एक ही है, सहदेव की भी एक ही है, ठीक है ना। तो इस केस में क्या है, एक ही है, एसोसिएशन एक ही है, तो ठीक है भैया, तो ये क्या हो गया, दोनों सेट फंक्शन कहलाएंगे, एक ठीक है रिलेशन हो गया। लेकिन सेकंड केस में अगर मैं इसी एग्जांपल को कुछ इस तरीके से लूं, समझिएगा, लिसन क्या होता है, भीम की दो पत्नियां थी भाई, दोनों पत्नियों का हिडम्बा, हिडम्बा बिल्कुल याद आ गया जहां तक मेरा ख्याल है, एक तो द्रौपदी, दूसरी हिडम्बा, और तीसरी पत्नियों की इधर फीमेल कैंडिडेट्स, और तीसरी अर्जुन की पत्नी जो श्री कृष्ण भगवान की बहन थी, सुभद्रा, सुभद्रा नाम था शायद, सुभद्रा, ठीक है, कंफर्म कर लीजिएगा ये। और युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव। अब यहां चेक कीजिए, ओके, भीम की भाई, अर्जुन की भी, नकुल की भी और सहदेव की भी, सबकी पत्नियां द्रौपदी है। बट भीम के केस में क्या होगा, भीम की दो पत्नी होगी, हिडम्बा भी होगी, अर्जुन के केस में एक और पत्नी होगी, ठीक है ना, तो दो पत्नियां होगी अर्जुन के केस में, जो कि कृष्ण भगवान की सिस्टर हुआ करती थी, ठीक है ना। तो अब देखा जाए ये सेट ए और ये सेट बी बन गया। अब भैया आप चेक कीजिए, पहली बात तो सेट ए के सारे एलिमेंट्स एसोसिएट होने चाहिए बी में, बी में मैपिंग होनी चाहिए भैया, सारे एलिमेंट्स क्या देखिए कोई नहीं खाली है, बट क्या होना चाहिए, यूनिक इमेज होनी चाहिए। यूनिक का मतलब भैया एक के अलावा दो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ देखो भीम की दो है, उसी तरह अर्जुन के क्या हो गया, दो से एसोसिएट हो गया, ठीक है, अर्जुन के किससे, द्रौपदी और एस सुभद्रा, दो से एसोसिएट हो गया तो नहीं हो गया। उसी तरह भीम हिडम्बा और द्रौपदी के साथ हुआ, तो ये जो एफ ए टू बी जो फंक्शन हमने डिफाइन किया था वो नहीं है, फंक्शन नहीं है, ये एक रिलेशन है ए से बी में, है जी, ठीक है, क्लियर। एक और मैं आपको रामायण की स्टोरी सुनाता हूँ। रामायण में आपने चेक किया था, रामायण में, रामायण के अंदर दशरथ, महाराजा दशरथ, दश दशरथ, उनके कितनी पत्नियां थी, तीन, कौशल्या, कौशल्या, कैकेयी, फिर अगली सुमित्रा, है जी। तो महाराजा दशरथ का एसोसिएशन ये सेट ए हो गया, ठीक है, इसमें एक ही एलिमेंट है, ये सेट बी हो गया, समझिएगा। मैं इसको एज ए फंक्शन डिफाइन करने की कोशिश कर रहा हूं, ए टू बी मैपिंग है, क्या ये फंक्शन है, चेक करते हैं। भाई महाराजा दशरथ की पत्नी कौन थी, कौशल्या थी, ठीक है, कैकेयी भी थी और सुमित्रा भी थी, ठीक है। अब मैं ए से बी में फंक्शन डिफाइन है तो ए के सारे एलिमेंट, मतलब ए के एलिमेंट है उसका बी में एसोसिएशन है, बिल्कुल मैपिंग है, बिल्कुल है, पर सेकंड चेक क्या करना है, यूनिक मैपिंग होना चाहिए, यूनिक होना चाहिए, यूनिक मतलब केवल एक होना चाहिए भाई। तो ए के जो सारे एलिमेंट है, एक ही एलिमेंट है दशरथ और उनकी तीन पत्नियां, मतलब तीन के साथ एसोसिएशन है, तो ये F A to B defined नहीं है। इसका उल्टा होता, उल्टा क्या होता है, F B to A defined होता, बी से ए में एसोसिएशन लेते हैं, क्या लेते हैं, बी टू ए, समझने की कोशिश कीजिएगा, बी B to A का मतलब बी से ए में मैपिंग है, ठीक है। तो फर्स्ट क्या हो गया, बी हो गया, और सेकंड सेट क्या हो गया, B. B to A, F defined है बी टू ए, पहले बी आएगा फिर ए आएगा, है जी। तो मैं ए जो फर्स्ट वाला आया, ठीक है, फर्स्ट कौन है, बी है, तो बी का जो एसोसिएशन होना चाहिए ए में किसी ना किसी एक एलिमेंट के साथ होना चाहिए। तो ठीक है, देखिए है फर्स्ट, कई के के भी एक ही पति, सुमित्रा के भी एक ही पति, है जी। चलो भैया अब एसोसिएशन होना चाहिए, तो ठीक है, बी के सारे एलिमेंट का एसोसिएशन है, मतलब बी के सारे एलिमेंट रिलेट है, उनका एक इमेज है ए के अंदर, क्योंकि बी टू ए डिफाइंड है आपका, है जी। चलो अब इसका यूनिक होना चाहिए, यूनिक मतलब केवल एक के साथ ही होना चाहिए। तो देखिए भैया ये देखिए एक के साथ ही है, हाँ जी। यहाँ सपोज राम भी आ जाते हैं, ठीक है, लेकिन राम के साथ नहीं है, तो ठीक है एक के साथ है, तो यस बी टू ए एक फंक्शन है। तो भैया फंक्शन के केस में आपने दो चीजें ध्यान रखी, एक तो जिससे डिफाइंड है, ए से बी में डिफाइंड है, तो ए जो होगा ना, ए के सारे एलिमेंट्स होंगे, ऑल एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, बी में एसोसिएट होना चाहिए, और ए के सारे एलिमेंट्स का क्या होना चाहिए, यूनिक एसोसिएशन होना चाहिए, यूनिक मैपिंग होनी चाहिए। Is that clear? केवल एक, एक का एक के साथ रिलेशन होना चाहिए, मतलब एक ही पत्नी रख सकते हो, दो पत्नियां नहीं रख सकते हो, हिंदू, ठीक है, हिंदू रीति रिवाज के अकॉर्डिंग, है जी। तो मुझे लग रहा है यहाँ तक आपको किसी को कोई परेशानी नहीं है। तो अब सुनिएगा, अब कुछ पॉइंट्स और ध्यान लेता हूं मैं, एक पहले लेता हूं domain. What is domain? भाई फंक्शन के केस में domain क्या होता है, सेकंड co-domain क्या होता है, co-domain, थर्ड पॉइंट range क्या होता है, ठीक है जी। और एक आपने बोला था इमेज, ठीक है, इमेज क्या होता है, और एक चीज और आई pre-image क्या होता है, pre image, okay, image, pre image, ठीक है, और domain co-domain, ठीक है। तो एक सेट में लेता हूं, समझना, वन टू थ्री फोर, है जी। एक सेट में लेता हूं बी, ए बी सी डी और सपोज ई ले लेता हूं, ठीक है। इन दोनों को एसोसिएट करता हूं, मेरा फंक्शन जो डिफाइंड हो रहा है F A to B defined हो रहा है, ठीक है जी। चलिए मैं इसको एरो डायग्राम के थ्रू शो करता हूं तो ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा, है जी। ये सेट ए हो गया, ये सेट मेरा बी हो गया। ए के एलिमेंट सारे लिख दो, one two three four, okay clear है फ्रेंड्स। कहीं डाउट हो तो कमेंट्स करके जरूर पूछेगा, और चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया ना, पहले सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कीजिए, ठीक है। एक नया तरीके से मैं आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ राइटिंग पेड को यूज करते हुए, तो आप बताइए कि आप कैसा लग रहा है इसमें ए बी सी डी और ई, इसमें क्या वॉइस की प्रॉब्लम क्लियर हो जा रही है, हैं जी। चलिए ए से बी में ए का फर्स्ट के साथ टू, टू का थ्री सी के साथ, इसी तरह फोर का डी के साथ, ठीक है। तो ये रिलेशन हो गया डिफाइंड, ओके। अब मैं बात कर रहा हूं भैया, मुझे domain चाहिए। Domain, what is domain?
इसमें जो रिलेशन में है domain क्या है, तो domain all elements of set A, ठीक है। पहली बात तो ये फंक्शन है या नहीं ये चेक कर लेना। यस, सारे ए के सारे एलिमेंट्स का एसोसिएशन मैपिंग बी में है, बिल्कुल है, हाँ जी, चलो ठीक है। यूनिक मैपिंग है, यूनिक रिलेशन है क्या, ठीक है, है बिल्कुल है, यूनिक है, एक के अलावा दो, दो नहीं है, ठीक है, ये फंक्शन है। ओके, फंक्शन है तो आगे बात करेंगे domain की। Domain क्या होंगे, सेट ए के सारे एलिमेंट्स, सेट ए पूरा आपका domain कहलाएगा। तो कौन हो गया, वन टू थ्री फोर, बस इतना ही है, ठीक है, ये domain हो गया। अब मैं बात कर रहा हूँ, सेकंड पॉइंट मैंने लिया था को-डोमेन। को-डोमेन आपका क्या है, co-domain all element of set B, ठीक है, बी वाला जो है, होगा वो क्या हो जाएगा, all elements of set B आपका क्या domain हो जाएगा, co-domain of F, function F का। तो ठीक है, कौन कौन है, ए बी सी डी, जिनका ए के साथ एसोसिएशन है या नहीं है कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे ई जो है ना, ई का कोई रिलेशन नहीं है तो आपका को-डोमेन कहलाएगा, है जी, पूरी की पूरी एलिमेंट जितने भी एलिमेंट्स हैं। I think यहाँ तक क्लियर हो गया फ्रेंड्स। ओके, को-डोमेन domain हो गया। अब मैं बात कर रहा हूँ ई में range की, हाँ जी, range. तो range क्या होता है, ये चीज ध्यान रखिए, range ऑफ एफ। तो range आपका जो होगा जिनका एसोसिएशन, मतलब एक जिन एलिमेंट्स का image बी में है वो सारे इमेजेस जो होंगे वो आपके range कहलाएंगे। जैसे एक वन का ए के साथ, टू का बी के साथ, थ्री का सी के साथ और फोर का डी के साथ। तो ए बी सी डी जो होंगे वो आपके range की कैटेगरी में आ जाएंगे। तो A B C and D, these are range. Okay, अब मैं बात कर रहा हूं image और pre-image, ठीक है, सुनिएगा। Image, what is image? भाई image शब्द आया था ए का, ए के सारे एलिमेंट्स का, ए के सारे एलिमेंट्स का image बी में होना चाहिए, ठीक है। मतलब बी के जो भी एलिमेंट, जो आपकी range है वही आपकी क्या बन जाएगी, image बन जाएगी, ठीक है। ए के लिए, फॉर ए, ए के लिए तो image कौन कौन बन गई, देखिए ए बी सी और डी, एलिमेंट्स ए के सारे एलिमेंट्स के लिए जिन जिन का एसोसिएशन है वो ये image बन गई। अब भैया pre-image क्या हो गई, जैसे image मैं बोलूं image ऑफ, समझना, image ऑफ वन क्या हो जाएगा A. Similarly image of two that is what B, image of three that is what C. इसी तरीके से अब मैं pre-image करूं, pre-image क्या हो जाएगी, pre-image, pre-image जैसे इसका रिवर्स प्रोसेस, image का उल्टा pre-image, मतलब ये सारी इमेजेस हो गई ए के लिए और बी के लिए, बी के लिए ये क्या हो गया, pre-image कहलाया, ये क्या कहलाया, pre-image, pre-image. हाँ जी, समझ में आया, तो ठीक है। बी के लिए, इस बी के लिए, बी के लिए pre-image क्या हो गया, टू हो गया। सिमिलरली सी के लिए, बी के सारे एलिमेंट, सी के लिए pre-image क्या हुआ, थ्री हो गया। उसी तरह डी के लिए pre-image क्या हुआ, फोर हो गया। तो pre-image हर एक एलिमेंट्स का भाई बी के सारे एलिमेंट्स के लिए ए में जो है जिनसे एसोसिएशन है वो pre-image हो जाए। तो उसी तरह आपने ए के लिए क्या pre-image लिया वन, बी के लिए pre-image आपका टू, सी के लिए pre-image थ्री और डी के लिए pre-image क्या हो गया आपका फोर। हाँ जी, तो I think ये पूरा क्लियर हो गया, image, pre-image, domain, co-domain सारा। ओके फ्रेंड्स, तो मुझे लग रहा फंक्शन जो अभी हमने डिस्कस किया था आज, जैसा कि मेरा टारगेट था फंक्शन, what is function, क्लियर हो गया? फंक्शन एक स्पेशल टाइप का रिलेशन होता है, ठीक है। और रिलेशन कैसा होता है, पहले दो जिससे डिफाइंड होगा, ए से बी में अगर सपोज डिफाइंड है, ठीक है, तो ए के सारे एलिमेंट का रिलेशन बी में होना चाहिए, बी के एलिमेंट से किसी न किसी यूनिक एक एलिमेंट से होना चाहिए। ओके, आई थिंक इस लेक्चर में कहीं भी कुछ भी छोटी से छोटी डाउट है तो प्लीज कमेंट्स करके पूछिए। और फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन जरूर ऑन कीजिए। ओके, और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए। और अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहे हैं, वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, तो प्लीज लाइक तो एक बनता है, तो लाइक जरूर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए फ्रेंड्स। अगर कोई चीज ऐसा है कि कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो वो भी कीजिए, मैं उसको नेक्स्ट लेक्चर में इंप्रूव कर लूंगा। Okay, thank you so much.